Hello students, myself Yogendra Bagdia, team botany CLC Sikar. बच्चों, GURUNEETi के अंदर आज अपना टॉपिक है plant breeding and microbes in human welfare. तो स्टार्ट करते हैं वन बाय वन करके questions. Which of the following BT crop is being grown in India by the farmer? ठीक है, निम्नलिखित बीटी फसलों में से कौन सी फसल भारत में किसानों द्वारा उगाई जा रही है? तो आप जानते हो कि अधिकतम जो उगने वाली जो फसल है वो है आपके कौन सी, बीटी कॉटन। ठीक है, जो कपास की जो फसल है वो ज्यादातर उगाई जाती है और उसके लिए आप जानते ही हो माइक्रोब जो है कौन सा होता है, बेसिलस थुरिंजिएंसिस होता है, जिसका एक जो जीन है उस जीन का क्या किया जाता है, उपयोग किया जाता है। तो इसके अंदर जो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है उसका आंसर जो है वो जाएगा फोर्थ, कपास। ठीक है, नेक्स्ट की बात करें इसमें, a good producer of citric acid, citric अम्ल का अच्छा उत्पादक कौन सा है? तो यहां पर चार माइक्रो ऑर्गेनिज्म के जो है वो आपके नाम दे रखे हैं। ठीक है, क्लोस्ट्रीडियम, सैकेरोमाइसिस, एस्परजिलस, स्यूडोमोनास। ठीक है, तो यहां पर जो सिट्रिक एसिड है उसका अच्छा सोर्स जो है वो क्या हो जाएगा, एस्परजिलस नाइगर ऑप्शन आ जाएगा। क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम जो है उसके द्वारा जो है वो आपके ब्यूटारिक एसिड प्राप्त किया जाता है। सैकेरोमाइसिस जो होता है वो बेवरेज इंडस्ट्री के अंदर या जो बेकरी है उनके अंदर काम में आता है। स्यूडोमोनास पोटिडा जो है वो आपके सुपर बग के नाम से जाना जाता है, जो ऑयल जो होता है उसको डिसॉल्व करने के लिए काम में लिया जाता है। तो इसका ऑप्शन आ जाएगा थर्ड ऑप्शन। ठीक है, next, during sewage treatment biogas are produce which include. जल मल के उपचार के दौरान विभिन्न बायोगैस उत्पन्न होती है जिनमें शामिल है। देखो यहां पर CO2 भी रिलीज होता है, H2S भी रिलीज होता है, हाइड्रोजन भी रिलीज होता है और सबसे इंपॉर्टेंट जो गैस है वो कौन सा है, मीथेन गैस रिलीज होता है। ठीक है, तो अब यहाँ पर ऑप्शन में देखो आप हाइड्रोजन नहीं दे रखा, बट हाइड्रोजन सल्फाइड भी अपन कंसीडर करेंगे इसके अंदर, और कुछ मात्रा के अंदर जो है वो आपके हाइड्रोजन सल्फाइड भी क्या होता है, रिलीज किया जाता है। तो मीथेन गैस तो मेन गैस हो गया, हाइड्रोजन सल्फाइड होगा, कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगा। तो इसके अंदर जो थर्ड क्वेश्चन नंबर है उस थर्ड का थर्ड ऑप्शन जो है वो आपके आ जाएगा इसके अंदर है। ठीक है, हाइड्रोजन भी होता है बट यहाँ पर हाइड्रोजन ऑप्शन में नहीं है, तो थर्ड ऑप्शन आ जाएगा इसके अंदर। Next, what gases are produce in anaerobic sludge digester? कौन सी गैस से अवायवीय आपंक से चित्र में उत्पन्न होती है? ठीक है, तो यहां पर वही हो गया, मीथेन गैस हो गया, हाइड्रोजन सल्फाइड हो गया और CO2 gas क्या होता है आपके प्रोड्यूस होता है, बट मेनली जो है वो कौन सा गैस होता है, मीथेन गैस होता है। तो सेकंड ऑप्शन इसके अंदर। ठीक है, next, High value of BOD, biochemical oxygen demand indicate that, ठीक है, बीओडी के उच्च मान से संकेत मिलता है। देखो यहां पर यह है, चार ऑप्शन में अगर अपन बात करें तो consumption of organic matter in the water is higher by the microbes, सूक्ष्म जीवों द्वारा पानी में कार्बनिक पदार्थों की खपत अधिक होती है, पानी शुद्ध है, पानी अत्यधिक प्रदूषित है, पानी कम प्रदूषित है। तो यहां पर एक जो सबसे महत्वपूर्ण बात, इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि बीओडी आप ये कह सकते हो कि जो हाई वैल्यू है बीओडी, इसका मतलब वो वाटर उतना ही क्या होगा आपके पॉल्यूटेंट रहेगा। Consumption of organic matter in the water is high by the microbes, ठीक है, तो यहां पर बीओडी को इंडिकेट आप ऐसे करोगे कि O2 का कंजप्शन जो है, ठीक है ना, वहां पर ऑर्गेनिक मैटर का कंजप्शन नहीं है, तो वाटर is highly क्या होता है आपके पॉल्यूटेंट होता है। तो ये एक अच्छा आप मान सकते हो, इंडिकेशन मान सकते हो, वाटर पॉल्यूटेंट जितना है तो इसका मतलब उसका बीओडी जो है वो आपके क्या होगा, उतना ही अधिक हो जाएगा। तो वाटर is highly polluted, तो थर्ड ऑप्शन इसके अंदर है, ठीक है। नेक्स्ट है the gut of cow and buffalo possess, गाय और भैंस की आहार नलियों में निम्न में से क्या होता है। देखो मिथेनोजेंस होता है, है मिथेनो बैक्टीरिया जो है वो प्रेजेंट होता है गट के अंदर, जो मीथेन गैस का नेचुरली क्या करवाता है, प्रोडक्शन करवाता है, और इसी से जो है क्या बनता है, गोबर गैस का निर्माण होता है, या बायोगैस या गोबर गैस का क्या होता है आपके निर्माण किया जाता है। तो फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा मिथेनोजन हो जाएगा। सिक्स, और ये किसमें आते हैं आपके, ये भी याद रखना है, ये आपके आते हैं किसमें, आर्की बैक्टीरिया के अंदर आते हैं। आर्की बैक्टीरिया में तीन कैटेगरी होती है, ठीक है ना, मिथेनोजेंस होते हैं, हेलोफाइल्स होते हैं और थर्मोएसिडोफिल्स भी होते हैं। नेक्स्ट है the primitive prokaryotic responsible for the production of biogas from the dung of ruminant animals include the, वे आदिम प्राक केंद्रीय प्राणी जो जुगाली करने वाले जंतुओं के गोबर से बायोगैस उत्पादन के उत्तरदायी होते हैं, किसके अंदर आते हैं। तो अभी अपन बात कर रहे थे मिथेनोजेंस होते हैं, कौन से होते हैं आपके, मिथेनोजेंस रहेंगे इसके अंदर आपके। सेकंड ऑप्शन हो जाएगा आर्की बैक्टीरिया की कैटेगरी का है ये, ठीक है। नेक्स्ट है which of the following is wrongly match in the given table, तो यहां पर गलत मिलान कौन सा है। देखो गलत मिलान है मोनस्कस परप्यूरस स्टेटिन बिल्कुल सही है, है ना, ब्लड कोलेस्ट्रॉल को क्या करता है आपके, कम करता है ये। स्ट्रेप्टोकोकस जो है वो स्ट्रेप्टोकाइनेस प्राप्त किया जाता है और ये क्लोट को डिसॉल्व करने के काम में आता है, बिल्कुल सही है। क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम, ब्यूटारिक एसिड प्राप्त होता है उससे, लाइपेज एंजाइम प्राप्त नहीं होता। कैंडिडा लिपोलाइटिका एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है उससे प्राप्त होता है लाइपेज, रिमूवल ऑफ स्टेन, तो ये गलत हो जाएगा। और ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरियम, ठीक है ना, इससे साइक्लोस्पोरिन होता है और इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग के रूप में कार्य करता है। तो यहाँ पर आठवें के अंदर क्या जाएगा, थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा इसके अंदर है, ठीक है। तो नेक्स्ट है मैच कॉलम फर्स्ट और सेकंड, और इसके अंदर आपको सेलेक्ट करना है, और सेलेक्ट करने के लिए आपको देखना होगा यहाँ पर कि यहाँ पर सिट्रिक एसिड है तो सिट्रिक एसिड का एस्परजिलस नाइगर। अब थर्ड ऑप्शन यहाँ पर ये है, ठीक है। साइक्लोस्पोरिन अभी अपन बात करें तो साइक्लोस्पोरिन ये जो है वो आपके क्या था, ट्राइकोडर्मा, ये लो फर्स्ट ऑप्शन, इसमें ये भी नहीं है फिर, ठीक है। तो अब फर्स्ट और फोर्थ बचता है। स्टेटिन की बात करें तो स्टेटिन के अंदर मोनस्कस परप्यूरस, तो मोनस्कस परप्यूरस ये नहीं होगा, तो इसका मतलब फर्स्ट ब्यूटाइलिक एसिड की क्या हो जाएगा, क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम हो जाएगा। तो नाइन्थ नंबर का जो है आंसर क्या होगा, फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा इसके अंदर है, ठीक है। नेक्स्ट है biochemical oxygen demand may not be a good indicate for pollution for water bodies receiving influent from. देखो यहां पर यह पूछा गया है कि जो ऑर्गेनिक मैटर है वो वेस्ट मैटर फॉर्म के अंदर किस प्रोसेसिंग के थ्रू या किस कॉमर्शियल लेवल पे जो है वो आपके रिलीज किया जाता है या मुक्त किया जाता है। देखो डेयरी इंडस्ट्री है तो डेयरी इंडस्ट्री के अंदर भी जो है वो आपके ये रिलीज होता है। पेट्रोलियम इंडस्ट्री है तो पेट्रोलियम इंडस्ट्री के अंदर ये जो है वो आपकी रिलीज नहीं होगा। शुगर इंडस्ट्री के अंदर भी होगा और डोमेस्टिक सीवेज के अंदर भी होगा। तो टेंथ के अंदर क्या जाएगा, इसके अंदर पेट्रोलियम इंडस्ट्री आ जाएगा, ठीक है। Next question, which of the following is sewage treatment remove suspended solids. तो यहां पर जो वाहित मल उपचार में निलंबित हुए ठोसों को निकाला जाता है कौन से उपचार के द्वारा, प्राइमरी ट्रीटमेंट के द्वारा। आप जानते हो प्राइमरी ट्रीटमेंट के अंदर दो होते हैं, सेडिमेंटेशन होता है और फिल्ट्रेशन होता है, अवसादन होता है और छनित्र के द्वारा किया जाता है। तो इलेवेंथ के अंदर आपके क्या जाएगा, सेकंड ऑप्शन आ जाएगा इसमें। Next, next question, which of the following is correctly match for the product produce by them, ठीक है। तो देखो मिथेनोबैक्टीरियम से लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस नहीं होता है, पेनिसिलियम नोटेटम जो है उससे भी एसिटिक एसिड प्रोड्यूस नहीं होता है, एंटीबायोटिक प्राप्त होती है उससे। सेकेरोमाइसिस सेरेविसी जो है उससे बेवरेज इंडस्ट्री के अंदर काम में लिया जाता है और उससे एथेनॉल बनता है, बनाया जाता है। एसिटोबैक्टर एसिटाई जो है उससे एंटीबायोटिक नहीं प्राप्त होता है, एसिटिक एसिड प्राप्त किया जाता है। तो थर्ड ऑप्शन इसमें आ जाएगा। तो ट्वेल्थ का क्या रहेगा आपके इसके अंदर, थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन। A new variety of rice was patented by foreigner company. Those such variety have been present in India for a long time. This is related to, है ना भाई, यहां पर ये बोला गया है कि चावल की किस्म है उसको फॉरेनर कंपनी ने जो है वो आपके पेटेंट करवाया था, लेकिन अगर अपन उसको देखें इंडिया के अंदर जो है वो इसको किस नाम से जो है वो जाना जाता था? तो इसका आंसर क्या होगा? बासमती, क्योंकि यहाँ पे लेरमा रोजो, सरबती सोनारा, ठीक है ना, तो ये दोनों वीट की है, जबकि ये जो है को छह सौ सड़सठ जो है वो आपके सोयाबीन की है। तो यहाँ पर तेरहवें के अंदर क्या होगा? सेकंड ऑप्शन आ जाएगा इसके अंदर, थर्टीन नंबर के अंदर सेकंड ऑप्शन है। नेक्स्ट है conversion of milk to curd improve its nutritional value by increasing the amount of. देखो यहां पर क्लियर एनसीईआरटी के अंदर मेंशन कर रखा है कि भाई जो कर्ड है उस कर्ड के अंदर इनमें से क्या प्रेजेंट होता है या आप कौन सा मानते हो ज्यादा प्रेजेंट होता है, तो विटामिन बी ट्वेल्व जो है वो आपके क्या होता है, प्रेजेंट होता है इसके अंदर, है ना, increasing the amount of vitamin B twelve, ठीक है। Which of the following can be used as a biocontrol agent in treatment of plant disease? देखो इनमें से कौन सा जो है वो आपके एज ए जैव नियंत्रक के रूप में उपयोग में लाया जाता है? तो एनाबीना तो बीजीए है, एक लैक्टोबैसिलस नहीं होता है, ट्राइकोडर्मा होता है जो एक फंगस होता है जो बायो कंट्रोलर एजेंट के रूप में क्या किया जाता है, काम में लिया जाता है, जबकि क्लोरेला भी काम में नहीं होगा। तो 15 का जो है वो आपके क्या होगा, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा इसके अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, 16 number, select the incorrect statement, है ना, अनुचित कथन का चयन करो। अब देखो इनमें से जो स्टेटमेंट दे रखे हैं उनमें से अपने को ये देखना है कि जो अंतः प्रजनन है या इनब्रीडिंग है उसके लिए कौन सा कलेक्ट जो स्टेटमेंट जो है वो आपके सही नहीं है। तो inbreeding select harmful recessive genes that reduce fertility and productivity. देखो पहला ही ऑप्शन क्या है, इनकरेक्ट हो गया कि अंतः प्रजनन जो है हानिकारक अप्रभावी जीनों का चयन करता है जो जननता एवं उत्पादकता कम कर देता है, ऐसा नहीं होता है, ठीक है ना। रिसेसिव कैरेक्टर जो है वो आपके सेलेक्ट नहीं होते, उसमें यूजफुल कैरेक्टर भी क्या होते हैं आपके सेलेक्ट होते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन ही क्या होगा इसके अंदर, इनकरेक्ट हो जाएगा। जबकि अब आपको ये देखना है, है ही नहीं इसके अंदर कि भाई और कितने हैं, क्योंकि फर्स्ट ऑप्शन ही क्या हो गया आपके गलत हो गया इसके अंदर। 17 की बात करते हैं, select the correct group of biocontrol agent. तो यहां पर कुछ ऑर्गेनिज्म के नाम दे रखे और इनमें से सेलेक्ट करना है अपने को। देखो ऑसिलेटेरिया एक साइनोबैक्टीरिया है, राइजोबियम नहीं है, ट्राइकोडर्मा होगा लेकिन इससे मैच ये नहीं कर रहे, मतलब ग्रुप अपने को सेलेक्ट करना है। नॉस्टॉक एक एना एनाबीना जो है वो आपके क्या होते हैं, बीजी होते हैं, है ना, blue green algae, cyanobacteria, Azospirillum भी नहीं है, ये है पर ये मैच नहीं कर रहा। बेसिलस थुरिंजिएंसिस है, टोबैको मोजेक वायरस ये तो खुद डिजीज करता है, और एफिड भी है, पर ट्राइकोडर्मा है, बैक्यूलोवायरस है और बेसिलस थुरिंजिएंसिस है। तो 17 का क्या जाएगा आपके फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा इसके अंदर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं यहाँ पर, Which of the following is a commercially blood cholesterol lowering, ठीक है, एजेंट। तो यहाँ पर कौन सा जो है वो काम में लिया जाता है, स्ट्रेप्टोकाइनेज ऑप्शन में इसके अंदर दे रखा है, और यहाँ पर लाइपेज भी दे रखा है, साइक्लोस्पोरिन भी दे रखा है और स्टेटिन। तो फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा इसके अंदर। क्या होता है आपके, स्टेटिन होता है जो ब्लड कोलेस्ट्रॉल को क्या करता है आपके, कम करता है, ठीक है। नेक्स्ट है match the following organism with the product they produce, ठीक है ना, निम्न जैविकों को उनके द्वारा उत्पादित वस्तुओं से सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं, उन एग्जाम्पल को अपने को यहाँ पर सेलेक्ट करना है भाई। लैक्टोबैसिलस, तो लैक्टोबैसिलस अपन जाते हैं किस पे, लैक्टोबैसिलस जो है क्या प्रोड्यूस करता है आपके, तो इसके अंदर आ जाएगा कर्ड के अंदर काम में आता है, ठीक है। अब ए जो है वो सेकंड ऑप्शन होगा इसके अंदर, ए सेकंड में देखो तीन दे रखे हैं। सैकेरोमाइसिस जो है वो आपके किस में आता है, ब्रेड के फॉर्मेशन में आता है, तो बी में अब देखो कहाँ फोर्थ ऑप्शन दे रखा है, ये देखो बी के अंदर इसमें भी है और इसमें नहीं है, तो एक तो ये और फिर ये रहा। अब सी के अंदर देखते हैं एस्परजिलस नाइगर, तो एस्परजिलस नाइगर जो है वो सिट्रिक एसिड बनाने के काम में या प्रोडक्शन में काम में आता है, और डी जो है एसिटोबैक्टर एसिटाई जो है वो किसके काम में आता है, एसिटिक एसिड के काम में आता है। तो इसके अंदर 19 के अंदर क्या होगा आपके फोर्थ ऑप्शन, ठीक है, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा इसके अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, which of the following put into anaerobic sludge digester for further sewage treatment. तो एनारोबिक डाइजेस्टर मतलब इसमें से आप ये देखो कि वापस से सीवेज ट्रीटमेंट के लिए जो है वो आपके इनमें से कौन सा जो है वो काम में लिया जाता है, है ना, इनटू एनएरोबिक डाइजेस्टर स्लज के अंदर। तो वहां पे अपन जाते हैं जो फ्लॉक्स जो होते हैं, ठीक है ना, तो वो काम में लिए जाते हैं, जो फंगस और बैक्टीरिया दोनों उसके अंदर क्या होते हैं आपके प्रेजेंट होते हैं। और फ्लॉक्स जो है वो बेसिकली एक्टिवेटेड स्लज के अंदर आपके बनते हैं इसके अंदर है। तो एक्टिवेटेड स्लज या सक्रिय आपंग के अंदर जो है वो आपके प्रेजेंट रहेंगे उसके अंदर, तो वहां से प्राप्त किया जाता है उसको, ठीक है। Next, match the following column and select the correct option. तो 21 नंबर की बात करें यहाँ पर, ठीक है, तो क्लोस्ट्रीडियम, ट्राइकोडर्मा, मोनस्कस, एस्परजिलस वापस से अगर अपन देखें तो क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम, तो ब्यूटारिक एसिड ए का सेकंड है, तो ए का सेकंड भाई इसके अंदर फोर्थ ऑप्शन एक ही दे रखा है, ये लो एक ही ऑप्शन दे रखा है इसके अंदर, फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा। Next, match list with list second, ठीक है, तो यहां पर देखो प्रोटोप्लास्ट फ्यूजन से पोमेटो बनता है, पोटेटो प्लस टोमेटो का हाइब्रिड होता है दोनों, हाँ एक ही प्लांट पे दोनों प्रेजेंट होते हैं, पोटेटो भी होता है और क्या होता है आपके टोमेटो भी होता है, तो प्रोटोप्लास्ट फ्यूजन से होता है। तो एक आता है सेकंड, अब ए का सेकंड में यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन एक ही दे रखा है भाई, तो कोई दिक्कत ही नहीं अपने को सेलेक्ट करने में, येलो फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया। अब मैच कर लो, अगर प्लांट टिश्यू कल्चर जो है वो टोटीपोटेंसी के अंदर है ना, और सी जो है वो आपके मेरिस्टेमेटिक कल्चर जो वायरस फ्री कल्चर के अंदर काम में आता है, और डी जो है वो आपके माइक्रो प्रोपागेशन जो है वो आपके किसके सोमाक्लोनल वेरिएशन के अंदर काम में आता है। Next, identify the micro organism which is responsible for the production of immunosuppressive molecule cyclosporine A. तो यहाँ पर सीधी सी बात यह है कि आपको माइक्रो ऑर्गेनिज्म का एक क्वेश्चन तो हर बार फिक्स ही होता है, इसके अंदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म आता ही आता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरियम फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तेईस के अंदर जो ऑर्गन ट्रांसप्लांट वगैरह होते हैं तो उससे पहले भी और उसके बाद में भी जो है वो कुछ ड्रग्स दी जाती है जिससे जो ऑर्गन ट्रांसप्लांट किया जाता है वो ऑर्गन जो है वो कहीं डैमेज ना हो और उसको प्रोटेक्ट करने के लिए जो ड्रग्स दी जाती है। नेक्स्ट है breeding crop with higher level of vitamin and minerals of higher protein healthier fat and cold, है ना। उच्च प्रोटीन और वर्धक वसा वाली फसलों को प्रजनित करने को कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? यहाँ पर एनसीईआरटी में एक टर्म दे रखा है बायोफोर्टिफिकेशन, जैव आवर्धन, ठीक है ना। इसका मतलब यहाँ पर प्रोडक्टिविटी के साथ साथ यहाँ पर क्वालिटी को भी क्या किया जाता है, एनहांस किया जाता है या बढ़ाया जाता है। तो चॉइस के अंदर क्या जाएगा, सेकंड ऑप्शन इसके अंदर आ जाएगा। 25 नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ठीक है। Give below and two statement देखो, spirulina is a microbe that can be used for the reducing environmental pollution, बिल्कुल सही है। Spirulina is a rich source of protein, carbohydrate, fat, mineral and vitamins, है ना। स्पाइरुलिना एक सूक्ष्म जीव है जिसे पर्यावरण प्रदूषण को कम करने में उपयोग किया जा सकता है। और स्पाइरुलिना प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, खनिज और विटामिन की प्रचुर मात्रा का स्रोत है, दोनों सही है, लेकिन आर जो है वो ए को एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन जाएगा वो क्या जाएगा, both A are correct but R is not correct, explain the A, fourth option इसके अंदर हो जाएगा। तो 25 के अंदर क्या आएगा आपके, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से अपन ने ये जो चैप्टर है प्लांट ब्रीडिंग और माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर, जितने भी प्रीवियस ईयर के अंदर जो क्वेश्चन आए वो वन बाय वन करके अपने यहाँ पे देखे हैं, है ना। एग्जाम्पल याद रखने हैं, कुछ स्टेटमेंट है वो भी आपको याद रखने हैं, और ये थोड़ा थ्योरेटिकल पोर्शन है तो इसके अंदर आपको जो है उसके एग्जाम्पल्स, कुछ थ्योरी पोर्शन जो है वो भी याद रखने, एनसीईआरटी बेस्ड है, ठीक है।